दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले नितेश कुमार के लिए एक लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें गाई सत पैरालंपिक्स 2024 में इंडिया ने अपना दूसरा गोल्ड मैडल जीत लिया है जहां इंडिया के नितेश कुमार ने मैंस सिंगल बैटमिंटन में जीता है गोल्ड मैडल जहां मैंस सिंगल बैटमिंटन के फाइनल मैच में नितेश कुमार का मुकाबला हुआ ग्रेड ब्रिटन के डैनियल बैथल के साथ दोस्तो अगर इस पूरे मैच के हाइलेट्स की बात करें तो नितेश कुमार ने पहले सेट में डैनियल को 21-14 से हराया दूसरे सेट में नितेश को हार का सामना करना पड़ा जोहां डैनियल ने दूसरे सेट में नितेश को 21-18 से हराया तीसरे सेट में नितेश ने वापसी की और एक रोमान्चक सेट में नितेश ने डैनियल को 23-21 से हरा कर गोल्ड मैडल जीत लिया दोस्तो नितेश कुमार के इस गोल्ड मैडल के बाद अब इंडिया मैडल टैली पर 22 वे रैंक पर आ चुका है जोहां इंडिया के पास दो गोल्ड, तीन सिल्वर और चार ब्रॉंज मैडल है जोहां इंडिया के टोटल मैडल हो गए है नौ तो दोस्तो पैरा ओलंपिक्स 2024 में इंडिया कितने गोल्ड, कितने सिल्वर और कितने ब्रॉंज मेडल जीतेगा कॉमेंट्स में जरूर बताएं ऐसी ही अमेजिंग इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सस्क्राइब कर दें वीडियो को लाइक कर दें तक यू वर वाचिंग इस वीडियो